Hello students, welcome in online agriculture e platform. Students, Bihar government लगातार धमाके करती जा रही है भाई। पीछे agriculture डिपार्टमेंट के अंदर बहुत सारी agriculture की वैकेंसीज थी, जिसमें सबसे बड़ी वैकेंसी Block Agriculture Officer की थी, लेकिन क्वालिफिकेशन उसमें bsc agriculture ही था। और भी इसके साथ कई वैकेंसी थी जिनमें क्वालिफिकेशन bsc agriculture था। उसके अलावा कुछ एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग की भी वैकेंसी थी जिसमें बीटेक इंजीनियरिंग वाले एलिजिबल थे। तो अब horticulture वाले बोले कि हमारे साथ सौतेला व्यवहार क्यों भाई, हमें क्यों नहीं एलिजिबल किया गया, भाई हम भी तो bsc horticulture वाले हैं, agriculture के इक्विवेलेंट है, सही बात भी था। तो बिहार गवर्नमेंट ने क्या किया, जो directorate of horticulture, department of agriculture Bihar, उसके अंदर नए पद है वो सर्जित कर दिए, नई वैकेंसी सर्जित कर दी। इससे पहले ये कोई पोस्टें थी नहीं, अब नई पोस्टें सर्जित कर दी गई है। दो पोस्टें आएगी जिसमें से सबसे ज्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज होगी वो किसके अंदर होगी, Block Horticulture Officer के अंदर होगी। बहुत जल्दी नोटिफिकेशन रिलीज होने वाला है भाई इसका, बहुत जल्दी नोटिफिकेशन रिलीज होने वाला है। इसके बारे में थोड़ा सा मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूंगा, उसके अलावा पूरे डिटेल से कल अपने लाइव मिलेंगे, ठीक है। लेकिन आपको बता देता हूं कौन-कौन सी वैकेंसी है और एग्जाम पैटर्न क्या होगा, कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है, मिनिमम एज क्या है, ये सारा का सारा मोटा-मोटा मैं आपको यहां बता देता हूं। देखो, आपके लिए यहां पर दो वैकेंसी होगी। एक तो होगी Block Horticulture Officer, मैंने आपको बता ही दिया है। सबसे ज्यादा जो पद होंगे वो किसके होंगे, Block Horticulture Officer के ही सबसे ज्यादा पद होंगे। अब इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, bsc horticulture. अब तो स्वाभाविक बात है कि horticulture वालों के चेहरे पे खुशी तो आई ही होगी, लेकिन थोड़ा सा इनको इस बात का दुख भी हो सकता है कि इसमें bsc horticulture और bsc agriculture दोनों ही एलिजिबल है, दोनों ही क्या होंगे, एलिजिबल। अब आप सोच रहे होंगे यार उधर तो हमें एलिजिबल किया नहीं और यहां पर क्या है, agriculture वालों को एलिजिबल कर लिया। लेकिन ध्यान रहे सिलेबस जो आएगा, अभी सिलेबस जारी नहीं हुआ है, जहां तक मुझे सूचना है तो इसका जो सिलेबस आएगा उसमें जो मेजर पार्ट रहेगा वो किसका रहेगा, horticulture का रहेगा। अल्टीमेटली बेनिफिट किसको मिलने वाला है, horticulture वालों को ही बेनिफिट है वो मिलने वाला है। उसके अलावा हम बात करें Senior Block Horticulture की, Senior Block Horticulture Officer की भी पोस्ट आएगी। इनका भी क्वालिफिकेशन सेम ही रहेगा, सेम ही क्वालिफिकेशन मांगा जाएगा यहाँ पे। ये नंबर ऑफ पोस्ट क्या होगी, कम होगी, लेकिन सबसे ज्यादा जो पोस्ट होगी वो Block Horticulture Officer की होगी। बहुत जल्दी नोटिफिकेशन रिलीज होने वाला है। आप देखिए मैंने पीछे भी बोला था तो बहुत जल्दी वहां पे आपने देखा नोटिफिकेशन आ गया था। यहां भी मैं आपको बता रहा हूं बहुत जल्दी नोटिफिकेशन है वो यहां पर आने वाला है।
एज का क्राइटेरिया सेम वही होगा, मिनिमम एज 21, जैसा मैंने Block Agriculture Officer के अंदर बताया था, सेम एज का क्राइटेरिया होगा। डिग्री आपकी कंप्लीट मांगेंगे, इस बात में कोई डाउट नहीं है। और ऑल इंडिया स्टूडेंट है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन रिजर्वेशन का जो फायदा मिलेगा वो बिहार के स्टूडेंट्स को ही मिलेगा। अदर स्टेट के स्टूडेंट है वो सिर्फ जनरल से ही क्या है फाइट कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें एग्जाम पैटर्न सेम वो ही रहेगा, वही हिंदी का एक पेपर होगा जिसमें आपको क्वालिफिकेशन मार्क्स लेने ही लेने हैं, 30% मेरिट में काउंट नहीं होंगे। कल अपने डिटेल से बात करेंगे, अभी मोटा मोटा जो Block Agriculture Officer का पैटर्न था वो सेम ही Block Horticulture Officer का होगा, है ना। फिर उसके बाद 100 क्वेश्चन है वो आपके जीएस के रहेंगे, 100 मार्क्स के, ये मेरिट में योगदान देंगे। और उसके अलावा 200 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के रहेंगे, यानी जिसमें horticulture का पार्ट ज्यादा होगा। और ये जो मार्क्स के रहेंगे ये 400 मार्क्स के रहेंगे। कितने मार्क्स के रहेंगे? 400 मार्क्स के रहेंगे। उसके अलावा इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू भी आपका होगा 50 नंबर का, यानी टोटल जो मामला है वो कितने का हो जाएगा, 550 मार्क्स का, जैसा Block Agriculture Officer में था। इनको काउंट किया जाएगा 75 मार्क्स में, यानी इन्हें 75 मार्क्स काउंट करके चलेंगे। और 25% जो मार्क्स है, या 25 मार्क्स है, 25% नहीं भाई, 25 मार्क्स जो है वो एक्सपीरियंस के दिए जाएँगे। पहले से कोई डिपार्टमेंट में सेम पोस्ट पे काम कर रहा है तो उसी को बेनिफिट मिलेगा 25। अब पोस्ट ही पहली बार आ रही है तो कौन भाई सेम पोस्ट पे काम कर रहा है, कोई नहीं कर रहा है। तो फ्रेशर बिल्कुल चिंता ना करें कि इसमें तो एक्सपीरियंस वाले आ जाएँगे, उन्हें 25 नंबर का बेनिफिट मिलेगा। कुछ बेनिफिट नहीं है, सब फ्रेशर ही आने वाले हैं। आप इस बात के लिए निश्चित रहें और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दें। Horticulture वाले है ना, दुखी न हो, रोए न, अब उनके लिए भी वैकेंसी है। ऑल इंडिया के स्टूडेंट है वो इसके लिए अप्लाई है वो कर सकते हैं, ठीक है। बहुत जल्दी नोटिफिकेशन जारी होने वाला है और कल मैं इसका पूरा डिटेल से वीडियो बना दूँगा। अब बात आती है कि हमारे यहाँ online agriculture ई प्लेटफॉर्म पे इसका कोर्स चलेगा या नहीं चलेगा। बिल्कुल चलेगा, 100% चलेगा। मेरा सब्जेक्ट बीएससी, एमएससी, पीएचडी का horticulture है, तो horticulture का ही कोर्स नहीं चलेगा तो किसका चलेगा? कोर्स है वो आपका कल लॉन्च हो जाएगा। Block Horticulture Officer के लिए कोर्स हमारा लॉन्च हो जाएगा। अब स्टूडेंट ये बोल सोचते होंगे कि अभी सिलेबस तो जारी नहीं हुआ है। आज तक आपको यहाँ से कोई भी इंफॉर्मेशन मिली है उसमें कोई 1% भी किंतु परंतु हुआ? कभी नहीं हुआ, तो इस बार भी नहीं होगा, है ना। वो ही पार्ट स्टार्ट किया जाएगा जो आपके सिलेबस में 101% होगा ही होगा, जिसको कोई नहीं रोकने वाला है, ठीक है। तो कोर्स है वो हम कल लॉन्च कर देंगे, लेकिन जो लाइव क्लासेज है वो आपको शायद मंडे से दे दी जाए, क्योंकि चुनाव आने वाले हैं, पेपर का कोई पता नहीं है कितना जल्दी जल्दी कंडक्ट करवा दे, तो आपको तैयारी में तो अभी से जुटना पड़ेगा, इस बात में कोई दो राय नहीं है। कोर्स क्या होगा, क्या कॉस्ट होगी, कब से लाइव क्लासेज होगी, क्या इनरोलमेंट, ये सब हम कल डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको पूरी इसकी डिटेल है वो बताऊंगा और उसके साथ साथ हम इन बातों का डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट, आज पूरे दिन से स्टूडेंट्स की बहुत ज्यादा इंक्वायरीज थी, तो एक एक स्टूडेंट्स को तो इसका आंसर देना थोड़ा मुश्किल था, इसलिए सोचा कि इसी प्लेटफॉर्म से आपको ये सूचना दे दी जाए। Okay, thank you, good night.